दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan फ़ॉर सिविल सर्विसेज, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में प्रस्तुत है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली Government inter college प्रवक्ता परीक्षा के सामान्य अध्ययन का Practice Set संख्या 19, जिसमें हम सामान्य अध्ययन के अंतर्गत पूछे जाने वाले 40 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों ये वीडियो GIC प्रवक्ता परीक्षा के साथ साथ उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन खंड के लिए भी विशेष रूप से उपयोगी तथा महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो GIC प्रवक्ता परीक्षा सामान्य अध्ययन Practice Set संख्या 19। दोस्तों आज का ये जो Practice Set हम सॉल्व कर रहे हैं इसका पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न सूची एक का सूची दो से मिलान कराना है और इसमें संवैधानिक विकास से संबंधित प्रमुख अधिनियम हैं और उनमें क्या व्यवस्थाएं की गई थीं उनका मिलान आपको करना है। तो आइए देखते हैं। भारतीय परिषद अधिनियम 1909, ये दोस्तों लॉर्ड मिंटो के समय में शासनकाल में इसको पारित किया गया था। भारत शासन अधिनियम 1935 में प्रांतीय स्वायत्तता की बात की गई थी। कांग्रेस का लखनऊ समझौता 1916 में हुआ था और भारत शासन अधिनियम 1919 जो था दोस्तों ये द्विशासन पद्धति का आरंभ। तो इस प्रकार से सही मिलान आप इस तरह से कर सकते हैं। दोस्तों भारत सचिव मार्ले और वायसराय विंटो के द्वारा सुधारों का जो भारतीय परिषद अधिनियम 1909 पारित किया गया था, 1909 के अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार कहा जाता है। 1935 अधिनियम द्वारा प्रांतीय स्वायत्तता की प्राप्ति हुई और भारत शासन अधिनियम 1919 जिसको कि मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कहा जाता है, प्रांतों में द्विशासन पद्धति प्रारंभ किया गया। जबकि लखनऊ समझौता या इसको कांग्रेस लीग पैक्ट यानी एनी बेसेंट और तिलक के प्रयत्नों के द्वारा 1916 में संपन्न हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, विश्व में किस स्थान पर एक प्रसिद्ध सिख गुरुद्वारा अवस्थित है? ऑप्शन है आपके रूपकुंड, हेमकुंड, ताराकुंड या ब्रह्मकुंड। तो सही उत्तर है दोस्तों हेमकुंड चमोली उत्तराखंड नामक स्थान पर एक प्रसिद्ध सिख गुरुद्वारा स्थित है। तो ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, सूची एक का सूची दो से मिलान करना है और दिए गए कूट के आधार पर सही उत्तर का चयन आपको करना है। देखिए इसमें स्थान और उनके स्मारकों से संबंधित आपको सही मिलान करना है। एलिफेंटा, दोस्तों एलिफेंटा जो है वो एक गुफा है, आप जानते हैं। श्रवण बेलागोला में गोमतेश्वर की प्रसिद्ध मूर्ति है। खजुराहो जो है ये मंदिर है यहाँ पे और सांची स्तूप के लिए प्रसिद्ध है। तो सही कूट जो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, 3 4 2 1 आपका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। तो देखिए सही सुमेलित जो हैं वो है कुषाण, स्वर्ण और ताम्र के सिक्के। सिक्के जो हैं कुषाणों ने स्वर्ण और तांबे के सिक्के चलाए, गुप्त शासकों ने स्वर्ण और रजत के सिक्के चलाए। सातवाहन जो है इन्होंने स्वर्ण के सिक्के नहीं चलाए थे दोस्तों। सातवाहनों ने जो है वो शीशे के सिक्के जारी किए थे और कलचुरी वंश के शासकों ने स्वर्ण, रजत और ताम्र के सिक्के चलाए थे। और कुषाणों ने दोस्तों सबसे अधिक शुद्ध स्वर्ण के सिक्के चलाए थे। और देखिए कलचुरी शासकों ने रजत और स्वर्ण के सिक्के, ताम्र के सिक्के चलाए थे। सातवाहन शासकों ने स्वर्ण के सिक्के नहीं चलाए थे, उन्होंने चांदी, तांबा, शीशे और पोटीन के सिक्के जारी किए थे। तो सही जो सुमेलित नहीं है वो है सातवाहन। सातवाहनों ने स्वर्ण सिक्के नहीं बल्कि शीशे के सिक्के चलाए थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? भारत का कुल क्षेत्रफल तीन दशमलव दो आठ मिलियन वर्ग किलोमीटर, ये आपका सही है दोस्तों। भारत का अक्षांशीय विस्तार आठ डिग्री चार, चार मिनट उत्तरी से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी सही है। भारत का रेखांशीय विस्तार अड़सठ दशमलव सात पूर्वी देशांतर से सत्तानवे दशमलव दो पाँच पूर्वी देशांतर, ये भी सही है। और भारत में राज्यों की संख्या जो 26 दिए हैं, ये आपका जोड़ा सही नहीं है। तो आपको यही बताना था कि कौन सा जोड़ा सही नहीं है। तो दोस्तों इसमें देखिए कि भारत में वर्तमान में 26 जनवरी 2020 से अगर जो राज्यों की बात की जाए तो 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हो गए हैं। और नवीनतम केंद्र शासित प्रदेश जो बने हैं वो जम्मू कश्मीर राज्य का जो है विभाजन करके जम्मू कश्मीर राज्य को विशेष राज्य का दर्जा हटा के जम्मू और लद्दाख नाम के दो केंद्र शासित प्रदेश बन गए हैं। तो ऑप्शन डी आपका सही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य बांग्लादेश से अपनी सीमा नहीं बनाता है? ऑप्शन है असम, नागालैंड, मेघालय और मिजोरम। तो सही उत्तर है दोस्तों नागालैंड। नागालैंड की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती है, नागालैंड की सीमा म्यांमार के साथ मिलती है दोस्तों। अगला प्रश्न है, निम्न स्थानों में से किस एक में रुधिर वर्षा या ब्लड रेन होता है? तो आपको बताना है कि किस स्थान पर रुधिर वर्षा होती है। दोस्तों सहारा मरुस्थल के भूमध्य सागर की ओर चलने वाली जो गर्म, शुष्क और रेत भरी पवन होती है। तो देखिए यहाँ पर एक प्रश्न छूट गया है, सातवां प्रश्न दोस्तों, ग्रेट हिमालय की ऊंचाई कितनी है? तो आप जानते हैं ग्रेट हिमालय जिसको कि एवरेस्ट कहा जाता है, इसकी सर्वाधिक ऊंचाई 8850 मीटर है और ये आप जानते हैं कि औसत ऊंचाई इसकी 6000 मीटर है। सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है जो कि लगभग 8850 मीटर ऊंची है।
अगला प्रश्न है, किस स्थान पर रुधिर वर्षा यानी ब्लड रेन होती है? तो दोस्तों ये ऑप्शन आपका ए सही है, इटली में ब्लड रेन होता है और इसका नाम इसलिए पड़ता है क्योंकि सहारा मरुस्थल से जो भूमध्य सागर की ओर चलने वाली गर्म, शुष्क और रेत भरी पवन सिराको होता है, अपने इस पवन के साथ लाल रेत की मात्रा अधिक होती है। जब ये भूमध्य रेखा से होकर गुजरती हैं तो नमी धारण कर लेती हैं और ये वर्षा जब लाल रेत के साथ नीचे बैठती है तो इसे रुधिर वर्षा या रक्त वर्षा या ब्लड रेन कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किसका नाम प्रवर्जन सिद्धांत से संबंधित है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है माइग्रेशन थियरी से संबंधित हैं ली। दोस्तों ली एक विचारक हैं, एल डबल ई, इनका नाम प्रवर्जन सिद्धांत से संबंधित है और ली ने माइग्रेशन के निवास को अस्थायी अथवा अर्धस्थायी परिवर्तन के रूप में माना था। अगला प्रश्न कथन कारण से संबंधित है दोस्तों। कथन है कि संसार में उत्तरी अटलांटिक नौ परिवहन मार्ग सबसे अधिक व्यस्त समुद्री मार्ग है, ये सही है। कारण है कि यह संसार के दो मुख्य औद्योगिक क्षेत्रों को जोड़ता है। तो दोस्तों कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण जो है कथन की सही व्याख्या करता है, क्योंकि देखिए उत्तरी अटलांटिक महासागरीय मार्ग उत्तर अमेरिका और यूरोप के दो बृहद विकसित औद्योगिक प्रदेशों को जोड़ता है और ये दुनिया का सबसे व्यस्ततम महासागरीय अथवा सामुद्रिक मार्ग है और इसमें कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या भी करता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी बासमती चावल की संकर प्रजाति है? तो सही उत्तर है पूसा आर एच टेन। दोस्तों पूसा आर एच टेन जो है ये बासमती चावल की संकर प्रजाति है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, संकर प्रजातियों में उत्पादन क्षमता भी अधिक होती है। अगला प्रश्न है, गेहूं की खेती के लिए निम्नलिखित में से कौन सा परिस्थिति समुच्चय आवश्यक है? गेहूं की खेती के लिए दोस्तों जो परिस्थिति समुच्चय आवश्यक होता है उसमें मध्यम ताप और मध्यम वर्षा जरूरी होती है। भारत में गेहूं की खेती के लिए 10 डिग्री सेल्सियस से 25 डिग्री सेल्सियस तापमान और लगभग 50 से 75 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। तो इसे हम मध्यम ताप और मध्यम वर्षा कह सकते हैं। तो गेहूं की अच्छी खेती के लिए जो परिस्थितियां उत्तरदायी हैं उसमें मध्यम ताप और मध्यम वर्षा महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है। देखिए मूंगफली, मूंगफली उत्पादन में आंध्र प्रदेश अग्रणी है और दोस्तों पहले अग्रणी जो है वर्तमान में आंध्र प्रदेश है, लेकिन गुजरात भी अग्रणी उत्पादक राज्य रहा था मूंगफली का। सरसों उत्पादन में राजस्थान और सोयाबीन के उत्पादन में आप जानते हैं मध्य प्रदेश और नारियल उत्पादन में केरल। तो एक दो तीन चार यानी जो क्रम है ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। मूंगफली में आंध्र प्रदेश, सरसों में राजस्थान, सोयाबीन उत्पादन में मध्य प्रदेश और नारियल उत्पादन में केरल अग्रणी राज्य है। यहाँ पर आइए देखते हैं दोस्तों, सूची एक का सूची दो से सुमेलन कराना है और आपको बताना है कि जो है बाघ आरक्षित क्षेत्र किन किन राज्यों में स्थित हैं।
देखिए, बांदीपुर ये आपका कर्नाटक राज्य में स्थित है। मेलघाट याद रखिएगा महाराष्ट्र में है। बुक्सा टाइगर रिजर्व पश्चिम बंगाल में है और पाकुई वन्यजीव अभ्यारण्य या पाकुई टाइगर रिजर्व ये आपका अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। तो सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा दो चार एक तीन। अगला प्रश्न है दोस्तों, विश्व बाघ शिखर सम्मेलन 2010। ये जो बाघ शिखर सम्मेलन था ये पहला बाघ शिखर सम्मेलन था और इसको टाइगर समिट कहा जाता है। ये रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में आयोजित किया गया था 2010 में, 21 से 24 नवंबर 2010 के बीच में। और बाघों की घटती आबादी, उनके संरक्षण आदि के लिए इस पर टाइगर समिट में चर्चा हुई थी। तो सही उत्तर है विश्व बाघ शिखर पहला शिखर सम्मेलन 2010 में सेंट पीटर्सबर्ग में आयोजित किया गया था। अगला प्रश्न है, भारत के कुल क्षेत्रफल में वनों का क्षेत्रफल कितना है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है भारत के कुल क्षेत्रफल में वनों का क्षेत्रफल इक्कीस दशमलव पाँच चार प्रतिशत है। और जो है देहरादून में जो भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग है, प्रत्येक वर्ष दो वर्ष पर उपग्रह चित्रण के माध्यम से वन स्थिति रिपोर्ट जो है वो जारी करता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पारिस्थितिकी तंत्र में पौधों का जैविक पदार्थ अधिकतम है? दोस्तों जो जैविक उष्णकटिबंधीय वर्षा वन इसका सही उत्तर होगा। और ये ऐसा पारिस्थितिकी तंत्र होता है, ये बायोम भूमध्य रेखा के निकट होता है, 10 डिग्री उत्तरी से 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के मध्य होता है। दुनिया का सबसे बड़ा बायोम है जो पृथ्वी के धरातल का लगभग 8% भाग घेरे हुए है। और दोस्तों यहाँ पे पशु जीवन का बाहुल्य है और भूमि और वृक्षों पर रहने वाले दोनों जीव शामिल हैं और यहाँ पर जैविक पदार्थ अधिकतम है। तो उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों के पारिस्थितिकी तंत्र के पौधों का जैविक पदार्थ अधिकतम है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संविधानेतर अधिकार का अर्थ क्या होता है? आपको बताना है कि संविधानेतर अधिकार क्या होता है। तो सही उत्तर है वह शक्ति जो संविधान के अनुकूल या संविधान सम्मत नहीं है उसको संविधानेतर अधिकार कहा जाता है। दोस्तों वे अधिकार जिनका संविधान के प्रावधानों में उल्लेख नहीं है या वर्णन नहीं है, वे अन्य रूप से वर्णित होते हैं, उनको संविधानेतर अधिकार कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में जिला योजना समिति का गठन होता है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों दो सौ तिरालीस जेड डी या हिंदी में कहा जाए तो दो सौ तिरालीस य घ। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है कि दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरालीस जेड डी के अनुसार प्रत्येक राज्य में जिला स्तर पर एक जिला योजना समिति का गठन किया जाता है। अगला प्रश्न है, प्रथम पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में कहाँ किया गया था? तो ये आपको जबानी याद रहना चाहिए, नागौर में, राजस्थान के नागौर में दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज का उद्घाटन किया था।
अगला प्रश्न है, इकहत्तरवें संविधान संशोधन की आठवीं अनुसूची में कौन सी तीन भाषाएं जोड़ी गई थी? तो दोस्तों संविधान संशोधन इकहत्तरवें संविधान संशोधन से संविधान की आठवीं अनुसूची में तीन भाषाएं सिंधी, मणिपुरी और कोंकणी जोड़ी गई थी। तो याद रखिएगा आठवीं अनुसूची में जो है भारतीय संघ की भाषाओं का उल्लेख है और उन्नीस सौ बानवे में जो इकहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था उसमें जो है देखिए सिंधी, मणिपुरी, कोंकणी जो है इन भाषाओं को जोड़ा गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं, एक बायोगैस संयंत्र निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया होती है? एक बायोगैस संयंत्र में कौन सी प्रक्रिया होती है आपको बताना है। दोस्तों देखिए बायोगैस, ये देखिए इक्कीसवां प्रश्न देख लेते हैं। इकहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा कौन सी आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषाएं जोड़ी गई थी? तो इसका जो ऑप्शन सही ऑप्शन है दोस्तों ये है नेपाली, कोंकणी और मणिपुरी। याद रखिएगा नेपाली, कोंकणी और मणिपुरी तीन भाषाओं को इकहत्तरवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया था। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर देखिए एक बायोगैस संयंत्र में कौन सी प्रक्रिया होती है? तो सही उत्तर है किण्वन। बायोगैस संयंत्र में किण्वन प्रक्रिया के द्वारा बायोगैस उत्पन्न किया जाता है। अगला प्रश्न है, फोटोग्राफी में कौन सा अम्ल या एसिड प्रयोग किया जाता है? तो उत्तर है दोस्तों फोटोग्राफी में ऑक्जेलिक अम्ल प्रयोग किया जाता है और ऑक्जेलिक अम्ल का फेरस ऑक्जेलेट के रूप में फोटोग्राफी में उपयोग किया जाता है। फार्मिक अम्ल जो है यहाँ पे जो दिया गया है ये चींटियों में होता है। साइट्रिक अम्ल नींबू और खट्टे फलों में पाया जाता है और एसिटिक अम्ल इस सिरके में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन से कथन सही हैं उनको बताना है आपको। टेफ्लॉन और डेक्रान बहुलक हैं। दोस्तों टेफ्लॉन और डेक्रान बहुलक हैं। नियोप्रीन जो होता है वो संश्लेषित रबर होता है, सही है। पॉलीथीन पॉलीएथेन का बहुलक है, ये भी सही है। प्राकृतिक रबर क्लोरोप्रीन है, तो ये दोस्तों ये गलत है क्योंकि प्राकृतिक रबर जो है वो आइसोप्रीन होता है। तो एक दो तीन आपका सही हो जाएगा, एक दो तीन ऑप्शन सही है। जो है प्राकृतिक रबर आइसोप्रीन का बहुलक होता है, क्लोरोप्रीन नहीं। इसके अलावा तीन अन्य एक दो तीन ये सही हैं। अगला प्रश्न भी सामान्य विज्ञान से है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग विस्फोटक के उत्पादन में किया जाता है? ऑप्शन है ग्लिसरॉल, मेथेनॉल, यूरिया या ऑक्जेलिक एसिड। तो सही उत्तर है दोस्तों ग्लिसरॉल। ग्लिसरॉल जो है ये एक कार्बनिक यौगिक है। सांद्र नाइट्रिक अम्ल और सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में नाइट्रोग्लिसरीन बनाता है और ये एक रंगहीन भारी तैलीय विस्फोटक पदार्थ है। इसको ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन या टीएनजी कहा जाता है।
अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मनोरंजन के लिए फिल्में अनिवार्य हैं, ये कथन है। निष्कर्ष क्या है कि फिल्में मनोरंजन के एकमात्र साधन हैं, ये सही नहीं है। लोग फिल्मों में आनंद लेते हैं, सही है। लोग नाटक नापसंद करते हैं, इसको भी पूरी तरह से सही नहीं कहा जा सकता है। लोग फिल्मों में आनंद लेते हैं। तो इस तरह से देखा जाए दोस्तों तो इस प्रश्न का दूसरा जो है ये आपका सही हो जाएगा। केवल दो सही है, यानी कि ऑप्शन सी लोग फिल्मों में आनंद लेते हैं, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है सत्ताईसवां प्रश्न, प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन थे जिन्हें मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया था? तो दोस्तों प्रथम पुरुष जो हैं वो हैं मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय आचार्य विनोबा भावे हैं और विनोबा भावे को आप भूदान आंदोलन के संबंध में जानते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों सामान्य गणित से है कि एक रेलवे स्टेशन के पूछताछ कार्यालय से किसी यात्री को बताया गया कि 15 मिनट पहले ही दिल्ली के लिए एक ट्रेन जा चुकी है, परंतु प्रत्येक 45 मिनट बाद दिल्ली के लिए ट्रेन छूटती है। अगली ट्रेन साढ़े आठ बजे रात्रि में छूटेगी। उस यात्री को वह सूचना कितने बजे दी गई थी? तो इसको आप सामान्य रीजनिंग की तरह से हल कर सकते हैं। चूँकि 45 मिनट के बाद दिल्ली के लिए ट्रेन छूटती है, अगली ट्रेन साढ़े आठ पे छूटेगी, यानी इसके पहले की ट्रेन का छूटने का समय साढ़े आठ में से 45 मिनट पहले तो सात बज के पैंतालीस मिनट रात पे हो जाएगा। लेकिन यात्री को बताया गया कि एक ट्रेन जो है पंद्रह मिनट पहले छूट गई, यानी आठ बजे उसको सूचना दी गई है, तो ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले किसी वृत्त में ए, बी और ए सी दो समान जीवाएँ प्रत्येक छः सेंटीमीटर की हों तो जीवा बी सी की लंबाई कितनी होगी? दोस्तों इसको आप फार्मूले के आधार पर जब आप सेट करेंगे तो इसमें आपका उत्तर आ जाएगा नौ दशमलव छः सेंटीमीटर। तो उपर्युक्त में से कोई उत्तर यहाँ पर सही नहीं है, तो आप आ जाएंगे ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न आंकड़ों का बहुलक क्या है? आप देखिए, देखिए 10 से 25 की बारंबारता दो है, 25 से 40 का तीन है, 40 से 55 का सात है, 55 से 70 का छः है और 70 से 85 का छः है, 85 से 100 का छः है। तो इसमें बहुलक पूछ रहा है कि दी गई साड़ी में का बहुलक क्या है। तो बहुलक का फार्मूला होता है दोस्तों, देखिए जब कोई साड़ी दी गई होती है तो इसमें 40 से 55 का जो आवृत्ति वर्ग है, बारंबारता है, ये सर्वाधिक है। तो इसमें बहुलक जो जेड का मान होता है L one plus F one minus F zero बटे two F one minus F zero minus F two into L two minus L one होता है। तो जब आप इस फार्मूले पे इस सूत्र को सॉल्व करेंगे तो इसका मान बावन आ जाएगा। तो ये जो बावन जो है बहुलक, इसका बहुलक बावन आ जाएगा। सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से परिमेय संख्या क्या है? तो परिमेय संख्या क्या होती है दोस्तों? यहाँ पर देखिए ए, सी और डी की संख्याएं अपरिमेय हैं। ए, सी और डी ये जो है अपरिमेय संख्याएं हैं।
और परिमेय संख्या कौन सी होती है जिनको कि पी बाई क्यू के रूप में लिखा जा सके। तो यहाँ पे x का मान अगर जो दो दशमलव तीन सात एक तीन सात एक और इसी क्रम से आगे बढ़ रहा है, तो जब आप इसको पी बाई क्यू के रूप में लिखेंगे तो ये पी बाई क्यू के रूप में लिखा जा सकता है, इसलिए ये परिमेय संख्या है। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए, सारणी एक दी गई है, इसमें आपको लुप्त अक्षर खोजना है। तो दी गई सारणी में रिक्त स्थान पर कौन सी संख्या आएगी? यहाँ पर देखिए, जब सारणी में बाएं से चलेंगे आप तो वर्णमाला के अक्षरों का सीधा क्रम और उल्टा क्रम क्रमशः रखा गया है। तो यहाँ पर देखिए ए, बाएं आपको चलना है, ए वाई ए बी ई, तो यहाँ पे दोस्तों डी हो जाएगा। यहाँ पे जो संख्या अरे अक्षर आ जाएगा वो डी होगा। यहाँ पर देखिए D E A B D E और X Y C A B C. यहाँ पर देखिए किस तरह से इसका संयोजन किया गया है कि रिक्त स्थान पर डी होगा। सारणी में जब आप बाएं से चलेंगे तो वर्णमाला के अक्षरों का सीधा क्रम रखा गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित आकृति में त्रिभुजों की संख्या बताइए। तो यहाँ पे जब आप गिनेंगे एक फलक वाले जो त्रिभुज हैं, यानी एक फलक ऐसे गिनते जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, तो एक फलक वाले त्रिभुजों की संख्या ग्यारह हो जाएगी। दो फलक वाले त्रिभुज, जैसे कि इस तरह के त्रिभुज आप जोड़ेंगे दो फलक वाले, तो इनकी संख्या तीन हो जाएगी दोस्तों। दो फलक वाले त्रिभुजों की संख्या जो है सात हो जाएगी, तीन फलक वाले त्रिभुजों की संख्या तीन हो जाएगी और ग्यारह फलक वाले त्रिभुजों की संख्या एक। तो ग्यारह तीन जो है चौदह सात इक्कीस एक बाईस, टोटल त्रिभुज इसमें बाईस हो जाएंगे। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण, यूपी स्पेशल से है। उत्तर प्रदेश का गुरु पूर्णिमा पर्व किस ऋषि को समर्पित है? दोस्तों उत्तर प्रदेश में जो गुरु पूर्णिमा पर्व हिंदुओं और बौद्धों दोनों के लिए महत्वपूर्ण है। ये पर्व हिंदू पंचांग के अनुसार आषाढ़ महीने में यानी जून से अगस्त के महीने में पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। हिंदू इस पर्व को महान संत व्यास की स्मृति में मनाते हैं, तो महर्षि व्यास की स्मृति में मनाया जाता है। लेकिन बौद्ध लोग इस दिन को भगवान बुद्ध के सम्मान में मनाते हैं, क्योंकि उन्होंने इसी दिन सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था। और बुद्ध के जीवन की जो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं, जन्म, ज्ञान प्राप्ति, ये सभी बुद्ध पूर्णिमा यानी वैशाख पूर्णिमा के दिन ही घटित हुई थी। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में कृत्रिम अंग निर्माण निगम कहाँ पर स्थित है? तो ये दोस्तों कानपुर में स्थित है। और भारत के पहले स्वदेशी नाइन एम ए पिस्टल के संबंध में कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो सही उत्तर है भारत का पहला स्वदेशी nine M M machine pistol D R D O और भारतीय सेना द्वारा विकसित किया गया है। दोस्तों इसमें जो है देखिए आप इसका ऊपरी रिसीवर कार्बन फाइबर और निचला receiver aircraft aircraft grade aluminium से बना है, ये सही नहीं है। लेकिन भारत के इसको डीआरडीओ और भारतीय सेना द्वारा बनाया गया है, ये सही है। और इस पिस्टल का डिजाइन और विकास कार्य इन्फेंट्री स्कूल महोब डीआरडीओ के armament research and development establishment Pune द्वारा बनाया गया है। और इस पिस्टल का नाम अस्मी रखा गया है। इसका अर्थ गर्व, आत्मसम्मान और कठिन परिश्रम है। अगला प्रश्न है दोस्तों करेंट अफेयर से है। 7-8 जनवरी 2021 के मध्य वर्चुअल अंतर्राष्ट्रीय अखंड सम्मेलन एडुकान 2020 जो आयोजित हुआ था, इसका विषय क्या था? तो सही उत्तर है दोस्तों 7 से 8 जनवरी को जो एडुकान आयोजित हुआ था उसका मुख्य विषय था वैश्विक शांति को साकार करने को युवाओं में बदलाव के लिए शिक्षा की संकल्पना। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न भी करेंट अफेयर से है। 2 से 3 फरवरी 2021 को केंद्रीय मंत्री बाबुल सुप्रियो ने किस संस्थान के भाग के रूप में भारत के पहले आर्द्र भूमि संरक्षण और प्रबंधन केंद्र की स्थापना की थी? तो सही उत्तर है दोस्तों इस संस्थान के अंतर्गत राष्ट्रीय सतत तटीय प्रबंधन केंद्र चेन्नई, चेन्नई में दोस्तों केंद्रीय मंत्री बाबुल सुप्रियो ने राष्ट्रीय सतत तटीय प्रबंध केंद्र चेन्नई की स्थापना जो है पहले आर्द्रभूमि संरक्षण और प्रबंधन केंद्र की स्थापना की घोषणा राष्ट्रीय सतत तटीय प्रबंधन केंद्र चेन्नई के स्थापित करके किया है। इस केंद्र में विशेष शोध आवश्यकताओं और जानकारियों की कमी का समाधान निकाला जाएगा और आर्द्र भूमियों के संरक्षण, प्रबंधन और उचित उपयोग के लिए जो है सहयोग किया जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए जनवरी 2021 को किसने रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो दोस्तों रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी सुनीत शर्मा बने हैं। तो सही उत्तर है सुनीत शर्मा रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और कार्यकारी अधिकारी बने हैं। और अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, 19 से 20 दिसंबर 2020 के मध्य आठवां नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल कहाँ आयोजित किया गया था? दोस्तों आठवां नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल 2020 गुवाहाटी असम में आयोजित किया गया था और इस फेस्टिवल का focus growth agenda for north east post COVID 19 था और इस महोत्सव का आयोजन पहली बार गुवाहाटी में किया गया है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें आपने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले GIC प्रवक्ता परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन का Practice Set सॉल्व किया है। दोस्तों ये वीडियो GIC प्रवक्ता परीक्षा के साथ-साथ जो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा और उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवक चयन आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन खंड के लिए विशेष उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।